प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब अब और नेवर मिस अनदर अफडेट दिल्ली इंसा को लेकर बुद्वार को सुनवाई के दौरान दिल्ली पुलिस को फटकार लगाने वाले दिल्ली हाई कोट के जस्टिस एस मुर्ली धर का ट्रांसफर हो गया है केंद्रे कानून मंत्राले की तरफ से जारी गजट नोटिफिकेशन में उन्हें पंजाब एंड हर्याना हाई कोट में ट्रांसफर किया गया है वहीं अब जस्टिस एस मुर्ली धर के तबादले को लेकर राजनीती शुरू हो गई है कॉंग्रिस महासरचिफ प्रियंका गांधी वाडरा ने उनके तबादले को लेकर केंद सरकार पर निशाना सादा वहीं राउल गांधी ने भी ट्वीट कर जस्टिस लोया को याद किया प्रियंका गांधी ने ट्वीट करके कहा है कि मौजूदा मामले को देखते हुए जस्टिस एस मुर्ली धरन का तबादला चौकाने वाला नहीं है बलकि ये दुखत और शर्मनाक है उन्होंने आगे कहा कि लाखो भारतियों को एक नयाय प्रिये और इमानदार नयाप आलिका में विश्वास है सिर्फ इतना ही नहीं सावट के सूपर स्टार रजनीकान ने भी दिल्ली हिंसा पर अपनी भडास निकाली रजनिकान ने दिल्ली में हुई हिंसा को लेकर केन सरकार की कड़ी निंदा की उन्होंने कहा है इसमें कहीं न कहीं केन सरकार की कमी है अगर आपसे दंगे काबू नहीं किये जा रहे हैं तो आपको सत्ता छोड़ देनी चाहिए